जो ना ही सही है और ना ही घलत और सही नहीं है तो क्यों नहीं है और गलत है तो सही क्यों लगता है ये सही और गलत का फैसला आखिर कौन करता है किसी को खयालों में बसाना सही है क्या अगर बाहों में कोई और हो और जो बाहों में है वो सही नहीं तो जो खयालों में है वो गलत कैसे है अगर आपका दिल किसी को बार बार पुकारे जिसे पुकारना ना पाक हो तो क्या ये गलत होगा कि वो सामने आ जाए तो उसे अन देखा करना ना गवार हो और वो सामने है तो क्यों है क्या उसे पल भर के लिए देख लेना भी सही नहीं और गलत है तो सही क्या है ये सही और गलत का फैसला आखिर कौन करता है अगर चोरी करने की सजा मिलती है तो दिल दुखाने की सजा भी तो मिलनी चाहिए अगर अदालतों में घर तोड़ने की सुनवाई की जाती है तो घर तबाह करने की सजा भी तो मिलनी चाहिए अगर अपने जेबो को पैसों से भरना घलत है तो किसी एक इंसान को देवता जैसे पूझना सही है क्या अगर सियासत के नाम पर जंग करवाना सही है तो देश बेचने वालों को घलत कहना घलत क्यों और अगर धरम के नाम पर बटवारा करवाना सही है तो आजादी के नाम पर नारे लगाना घलत क्यों किसी एक इंसान से दिल खोल कर प्यार करना सही है तो जब वो किसी और से करता है तो मुझे सही क्यों नहीं लगता और वो सही है तो मैं घलत क्यों यह सही और गलत के बीच में कुछ होता भी है क्या जब रात की लोकल धीमे कदमों से अंधेरी स्टेशन पर आती है तो सारी ओरते उस पर लपक जाती है एक ही डिबबा नसीब होता है ओरतों को ग्यारा बजे के बाद उस एक डिबबे में सारी ओरते चड़ जाती है मैंने पूछा है कई दफ़े ट्विटर पर ओफिशल से आपको क्या लगता है ओरते ग्यारा बजे के बाद घर से बाहर नहीं निकलती इसलिए लाद देते हैं उन्हें बोरियों के तरह एक दूसरे के ऊपर या आप सोचते हैं कि ओरतों को घर से निकलना ही नहीं चाहिए जवाब के नाम पर आई कुछ री ट्वीट्स कुछ भारी भरकम में सौजने और एक लंबी सी चुपी उस चुपी का शोर आज तक गूंचता है संडे की दोपहर वाली खाली डिबे में अगर औरत की हिफाज़त करना जरूरी नहीं तो औरत का आवाज उठाना घलत है क्या अगर निर्भय होकर मरना घलत है तो घुट-घुट कर जीना सही होगा क्या पर फिर रात की लोकल ट्रेन है तो अपने साथ धेर सारा समय लाती है तो एक हात यहाँ एक तांग वहाँ टिका कर सपने देखने का वक्त मिल ही जाता है क्योंकि क्या है ना, सपनों के तो पर होते है आप खुद को चाहें जितना चकड़ ले, सपने तो आजाद है खोटो पर उसके होटो का सपना देखना घलत है क्या बीच रात उसके छुवन की वाहिमा करना सही क्यों नहीं अगर किसी एक इनसान से तमाम उम्र प्यार करना सही है तो अमरिता का प्यार साहिर के लिए गलत था और अगर किसी एक इनसान के आरजू में तड़पना गलत है तो इम्रोज का प्यार अमृता के लिए गलत था क्या अगर खुदगरजी प्यार को खत्म करती है तो उसे पैदा क्या करता है अगर ये दुनिया दुनिया वालों के हिसाब से चलती है तो हर रोज एक मजनू क्यों मरता है अगर इश्क इबादत है तो धरम के नाम पे क्यों बढ़ता है और अगर सुकून ही चाहिए तो उससे मिलने को दिल बार-बार क्यों करता है ये सही और गलत गलत और सही इसका फैसला आखिर कौन कर सकता है Thank you